हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Patra Kaise likhen. मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूपी बोर्ड class 10th के बोर्ड एग्जाम में ये इस साल नया जुड़ा हुआ टॉपिक है और क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम में तो पहले से ही पत्र लेखन आया करता था। तो अगर आप class 10th या ट्वेल्थ किसी भी क्लास के स्टूडेंट हो आप देख सकते हो, और आप किसी भी बोर्ड के भी स्टूडेंट हो देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सामान्यतः इसमें मैं बता रहा हूँ कि आपको पत्र कैसे लिखना है। और मैं बता दूं कि यूपी बोर्ड के class 10th में निश्चित है कि यह पत्र जो है, पत्र किस टॉपिक पे है कि उत्तर मध्य रेलवे में टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार हेतु शिकायती पत्र लिखिए। एक ऐसे प्रश्न आपसे बोलेगा, ठीक है, तो इसमें आपको पत्र लिखना होगा। तो कैसे लिखोगे, चलो मैं आपको बता देता हूँ। यह निश्चित है पत्र class 10th के बोर्ड एग्जाम में आना ही आना है, 100% आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा ही आएगा, क्योंकि अभी अभी जो बोर्ड द्वारा मॉडल पेपर जारी किया गया था हिंदी में, उसमें यह प्रश्न दिया हुआ भी था, ठीक है। तो चलो, यह प्रश्नोत्तर संख्या 10 के अंतर्गत आएगा, यानी लास्ट प्रश्न रहेगा। तो आप जो भी प्रश्न हो, आप प्रश्नोत्तर संख्या यहाँ पे आप डाल लेना, ठीक है, कि प्रश्नोत्तर संख्या कितना है, और आप एक हेडिंग टाइप का बना लेना ऊपर कि उत्तर मध्य रेलवे में टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार हेतु शिकायती पत्र, ठीक है। ऐसे आप हेडिंग बना लोगे, ये काले पेन से लिखोगे। उसके बाद यहाँ सारा का सारा नीचे जो भी मटेरियल लिखोगे इसमें नीला पेन यूज करोगे, कहीं भी ऐसा नहीं कि रंग बिरंग का आप कहीं काला कहीं नीला, ऐसा नहीं, केवल नीले पेन आ, पेन का ही आपको उपयोग करना है, ठीक है। चलो तो देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले यहाँ ऊपर लिखोगे सेवा में, ठीक, क्या लिखोगे, सेवा में, विभाग महाप्रबंधक उत्तर रेलवे दिल्ली। क्लियर है, मतलब यहाँ पे लिखा जा रहा है भाई पत्र आप लिख रहे हो तो किसको लिख रहे हो भाई, आपके द्वारा मान लो आप किसी आ, मतलब रेल में यात्रा किए हो और उसमें आपके द्वारा टीटी के द्वारा अभद्र व्यवहार किया गया, टी, टी, टिकट निरीक्षक यानी वही टीटी होता है, ठीक है, तो टी टीटी के द्वारा आपके साथ अभद्र व्यवहार किया गया, तो आप जो भी उस विभाग का महाप्रबंधक यानी रेलवे विभाग का महाप्रबंधक होगा उसी को तो आप पत्र लिखोगे। तो देखो शिकायती पत्र, ठीक, तो सेवा में विभाग महापर महाप्रबंधक यानी जो विभाग के महाप्रबंधक है उनको कहा जा रहा है, उत्तर रेलवे यानी उत्तर रेलवे के, और जिसका मुख्यालय मान लो या आ, मतलब जिसका मुख्यालय दिल्ली में स्थित है। तो ऐसे आप ऊपर ऐसे हेडिंग टाइप का लिख दोगे कि सेवा में विभाग महाप्रबंधक उत्तर रेलवे दिल्ली, क्लियर है। उसके बाद एक लाइन छोड़कर आप विषय लिखोगे कि आप मतलब किस विषय के लिए आप मतलब यहाँ पत्र लिख रहे हो। तो टिकट निरीक्षक द्वारा, यहाँ पे देखो टिकट निरीक्षक यानी वही टीटी द्वारा अभद्र व्यवहार के संबंध में ये पत्र लिखा जा रहा है, सिंपल, ठीक है। उसके बाद एक लाइन छोड़कर यहाँ नीचे लिखोगे महोदय, ठीक है, और इसमें आप लिखोगे कि सविनय निवेदन है कि देखो ऐसे पत्रों में, ठीक है, ऐसे पत्रों में हमेशा सविनय निवेदन है कि लिखा जाता है आगे, ठीक, चाहे आप किसी अधिकारी को लिख रहे हो या किसी मतलब विभाग को लिख रहे हो, तो हमेशा आपको शुरू में सविनय निवेदन है कि लिखना पड़ेगा। क्लियर? तो देखो यहाँ पे लिखा गया है सविनय निवेदन है कि, ओके, मैं, मैं यह मैं की जगह आप अपना नाम भी लिख सकते हो, है कि मैं नीलेश यादव या जो भी हो आप यहाँ पे लिख सकते हो। कल वंदे भारत एक्सप्रेस से लखनऊ से दिल्ली जा रहा था। अब देखो यहाँ आप वंदे भारत एक्सप्रेस या कोई भी यहाँ पे एक्सप्रेस या कोई भी ट्रेन का नाम लिख सकते हो अपने मन से, ऐसा नहीं है कि कोई निश्चित ट्रेन हो और वो लखनऊ और दिल्ली दो जगह यहाँ पे लिखो तो उसके बीच चलनी भी चाहिए, ऐसा कोई नहीं है, मतलब ठीक है, यहाँ फैक्ट सत्य हो या ना हो उससे मतलब नहीं है, ठीक है, केवल आपको लिखना है, ठीक। तो सविनय निवेदन है कि मैं कल वंदे भारत एक्सप्रेस से लखनऊ से दिल्ली जा रहा था। यहाँ लखनऊ से आप पटना या कहीं भी लिख सकते हो, लखनऊ से मुंबई आप कुछ भी लिख सकते हो। क्लियर? तो सविनय निवेदन है कि मैं कल वंदे भारत एक्सप्रेस से लखनऊ से दिल्ली जा रहा था। ओके, आगे देखो, जिसमें मैं, मेरी माँ, मेरी पत्नी और मेरे दो बच्चे भी शामिल थे। ओके, मतलब उसमें कौन-कौन थे? जिसमें मेरी माँ यानी मदर, मेरी पत्नी और मेरे दो बच्चे भी शामिल थे। ओके, आगे लिखोगे कि मैंने अपने पूरे परिवार का टिकट ले रखा था। ओके, पूरे परिवार का टिकट ले रखा था, किंतु अपने बच्चों का टिकट अपने बच्चों का नहीं लिया था। वही बात हुआ कि अपने बच्चों का टिकट नहीं लिया था। क्लियर? क्योंकि पाँच साल तक के बच्चों का टिकट नहीं लगता और मेरा पहला बच्चा चार साल का और दूसरा दो साल का है, इसलिए उनका टिकट नहीं लिया होगा ये, ठीक। अब मतलब यहाँ पे अभी बताया जा रहा है ये सब, ठीक है, किसको? विभाग महाप्रबंधक को। आगे देखो, अतः मुझे इन दोनों का टिकट लेने की जरूरत नहीं पड़ी। यहाँ तक तो क्लियर है, आप आसानी से लिख लोगे। देखो एकदम सिंपल लैंग्वेज में मैंने लिखा हुआ है कि सविनय निवेदन है कि मैं कल वंदे भारत एक्सप्रेस से लखनऊ से दिल्ली जा रहा था, जिसमें मैं, मेरी माँ, मेरी पत्नी और मेरे दो बच्चे भी शामिल थे। मैंने अपने पूरे परिवार का टिकट ले रखा था, किंतु अपने बच्चों का टिकट नहीं लिया था, क्योंकि पाँच साल तक के बच्चों का टिकट नहीं लगता और मेरा पहला बच्चा चार साल का और दूसरा दो साल का है। ऐसे आप लोग लिख दोगे। आगे लिखोगे, अतः मुझे इन दोनों का टिकट लेने की जरूरत नहीं पड़ी भाई, क्योंकि वो पाँच साल से छोटे हैं, सिंपल। आगे देखो, किंतु मेरा पूरा परिवार जब ट्रेन में सफ़र कर रहा था तभी एक टिकट निरीक्षक आया जिसका नाम पंकज त्रिपाठी था। यहाँ पे कोई भी आप नाम एक अपने मन से यहाँ पे लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि यही नाम आपको लिखना है, अपने मन से आप बनाकर लिख सकते हो, ठीक है। तो किंतु मेरा परिवार जब ट्रेन में सफ़र कर रहा था तभी एक टिक, आ, टिकट निरीक्षक यानी टीटी आया जिसका नाम पंकज त्रिपाठी था। मैंने ये नाम लिख दिया है, ठीक। आगे चलो, यहाँ पे इसके आगे आप क्या लिखोगे, देखो चूँकि आपको ये मतलब ये बड़ा लग रहा होगा, लेकिन बड़ा नहीं है, ये छोटा ही है। मतलब ये आपके बोर्ड एग्जाम में ना मतलब जो मिलता है लिखने को कॉपी, वो काफ़ी चौड़ी होती है। तो इतना आप जितना मैं मतलब ये इतना मैंने लिखा है ना, वो आपके इतने में ही अट जाएगा, ठीक है। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आगे इधर चलते हैं, ठीक। तो ये पंकज त्रिपाठी था, उसका नाम क्या था, पंकज त्रिपाठी। आगे देखो, ठीक, आगे क्या है, उसने हमारे पूरे परिवार का टिकट चेक किया और मेरे दोनों बच्चों का टिकट न होने के कारण हमारे साथ अभद्र व्यवहार किया। अब अभद्र व्यवहार में भाई वो छोड़ो क्या किया, गालियाँ दिया, मतलब क्या क्या किया उसको, मतलब यहाँ पे आपको मतलब एक्सप्लेन नहीं करना है, केवल हाँ नॉर्मली लिख दो कि हाँ हमारे साथ अभद्र व्यवहार किया, ठीक। आगे लिखोगे कि जब मैंने उसे बताया कि इनका टिकट नहीं लग सकता, क्यों नहीं लग सकता भाई, क्योंकि वो पाँच साल से छोटे हैं, ठीक है, तो वही उसने बताया होगा, तो उसको हमने लिख दिया कि जब मैंने उससे बताया कि इनका टिकट नहीं लग सकता तो वह मुझे जेल जाने की धमकी देने लगा और मेरे पूरे परिवार से बदतमीजी करने लगा, ठीक है। आगे देखो, आगे लिखोगे कि अतः आपसे निवेदन है कि आप इस टिकट निरीक्षक पर कोई कार्यवाही करें, ठीक। और नीचे आप लोग ऐसे लिख दोगे भवदीय, अब मतलब राकेश गुप्ता, यानी जो भी आपका नाम हो यहाँ पे, ठीक है। ऐसे तो बोर्ड एग्जाम में नाम लिखना अलाउ नहीं होता है, तो यहाँ पे एक्स वाई जेड भी कर सकते हो, ठीक है, या कोई काल्पनिक नाम भी लिख सकते हो। और यहाँ पे जो भी आपका पता हो, जैसे आप लखनऊ से दिल्ली जा रहे थे तो भाई आपका वहाँ तो स्पेसिफिक है नहीं कि मैं अपने घर लखनऊ से, अगर ऐसे लिखे होते कि मैं अपने घर लखनऊ से दिल्ली जा रहा हूँ तो हाँ आपका घर वहाँ डिफाइंड हो जाता है कि लखनऊ आपका घर है, तो यहाँ पे लखनऊ लिखते। यहाँ पे आप लखनऊ दिल्ली कुछ भी लिख सकते हो कि यहाँ की, क्योंकि यहाँ पे आप लखनऊ से दिल्ली जा रहे थे तो यहाँ पे आपने डिफाइन नहीं किया कि आपका घर लखनऊ है कि दिल्ली है, आप लखनऊ किसी काम से आए थे दिल्ली जा रहे हैं, मतलब यहाँ आप अपने हिसाब से बनाकर ये भी लिख सकते हो कि सबने निवेदन है कि मैं कल आ, दवा लेकर वंदे भारत एक्सप्रेस से लखनऊ से दिल्ली अपने घर जा रहा था, ऐसे भी मतलब आप अपने हिसाब से बनाकर लिख सकते हो, ठीक। तो यहाँ पे अगर डिफाइन कर दोगे कि आपका घर भाई लखनऊ है तो यहाँ पे लखनऊ लिख दोगे, नहीं तो अगर डिफाइन नहीं किया हो, जैसा कि इस पत्र में डिफाइन नहीं किया गया कि आपका घर कहाँ है, तो यहाँ लखनऊ या दिल्ली कहीं भी लिख सकते हो, क्योंकि मतलब आपका घर तो लखनऊ भी हो सकता है, दिल्ली भी हो सकता है, सिंपल। और इसके इधर साइड में आप दिनांक डाल दोगे, जो भी दिनांक को यानी डेट को आप पत्र लिख रहे हो। यहाँ मैंने दस दो दो हज़ार चौबीस डाल दिया है। आई थिंक मैंने एक्सपेक्ट किया है कि आप लोग का हिंदी का जो पेपर होगा फरवरी में लगभग दस उस तारीख से स्टार्ट होगा, इसलिए मैंने यहाँ पे ये डेट ऐसे ही डाल दिया है, ठीक है। बाकी आप जिस दिन पत्र लिखना वही यहाँ पे डेट डालना, क्लियर। तो ये रहा पूरा पूरा पत्र इस टॉपिक पे, ठीक है। हम लोग का टॉपिक क्या था, टॉपिक था उत्तर मध्य रेलवे में टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार हेतु शिकायती पत्र, ठीक है। ये हम लोग का टॉपिक था।
तो आशा करता हूँ यह पूरा का पूरा आपको क्लियर हो गया होगा पत्र, और अगर आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप इसको लिख लोगे अपने हिसाब से बनाकर, ठीक है। आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आपको अपने हिसाब से बनाकर लिखना है। बाकी कहूँगा अगर अभी तक आप हमारी application UP M S P study, ठीक है, UP M S P study download नहीं किए हो तो गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, ये आपके स्टडी में काफ़ी हेल्प करेगी। यहाँ पे मैंने हिंदी का टेस्ट और सोशल साइंस का टेस्ट ऐड कर रखा है, आप जाकर टेस्ट भी देना। और साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो हम लोग का व्हाट्सअप चैनल है उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा, आप व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन कर लेना, ठीक है। वहाँ पे आपको जो भी लेटेस्ट अपडेट है सबसे पहले मिल जाएगी, ठीक है। तो चलो मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।